था या यहां जाए फूट जॉकी हापी। और मैं हूँ फूट जॉक्या कुछ अलग अलग है सबके लिए क्या हूं क्यों नहीं ? मैं तो कुछ एक्सपेक्टी करती क्या है। चलिए तो आज हम बनाते हें boiled egg sandwich, boiled egg यानि कि again high protein sandwich में bread यूज उस करेंगे, हम लोग whole आटा यानि वीड bread यूज कर रहे है, साथ में थोड़े से अच्छे vegetables यूज करके, इस sandwich को हम बनाएंगे, ताकि ये sandwich बहुत अच्छा बन पाये और सब खा पाये, तो आप में लिए क्या bread टोस्ट कर देंगी थोड़ी सी जब तक मैं इस कुकुम्बर को यानि ककडी को में थोड़ा था स्लाइस कर लेता हूं बारिक बारिक सा इन्हें ओमनेट खाते भी बहुत से लोगों को देखा है बट सान्विच वाई सान्विच हापी कई बार लोग सोचते हैं कि उन्हें कुछ ब्राइड का खाना है ये कुछ अच्छा सा कॉंटी ब्रैड जो ब्राउन ब्रैड होती हो खाब है इसलिए मैंने सोचा एक का फ्यूजन करके सांविच बनाया जाए ताकि लोग पैक करके ले जाएं कभी लंच के अंदर या कुछ अगर मील खानी हो तो उस बॉइल एक सेंविच को खा सके इसलिए मेरे कंसेप्ट उसके लिए में यह बहुत ही बारीक पतले कटे हुए ककड़ी है मेरे पस है मैं रखता हूं यहां पर साथ ही में मैं लेता हूं एक टमैटो और इसका भी में बारीक सा स्लाइस काट लेता टमैटो साथ ही मेरे पास है यह एक इस एक को मैं काट लेता हूं आपको बहुत ही आपको सिंपल और एलिगेंट टेकनिक बनाता हूं करने के लिए 8-10 निट में वाटर में एक को रखना चाहिए और इसको छान देना चाहिए इस तरीके तरीके से एक बॉइल होता है जो हाड़ बॉइल होता है अगर आप इसको थोड़ा सा सॉफ्ट बॉइल एक करना चाहते है तो आपको इसका टाइमिंग आट मिनिट की इसमें लागाता हूँ थोड़ा सा म्योनिस , म्योनिस , इसमें रखते हैं सबसे पहले यह एक की पीसे , voiled एक के पीस इसमें रखता हूँ मैं थोड़ा सा कॉपुमर, राइ डालता हूँ थोड़ा सा सौल्ट साथी में से थोड़ा सा पैपर मेर पास है ये लट्यूस यानी सलात बत्ता लेटर्स थोड़ा सा लेटर्स I think usually मादर सोचती ही कि अज बच्छे को तिफिन में क्या दे ये इस बेस्ट ऑप्षिन फवर कर सतें बचो कि च्घारे के लिए गज कि च्थ does के लूंज भॉकको इस तरीके से आफ लाटी ष़िक स्काट मारे इस तरीके के और इसको मैं रखता हूँ इसके उपर ऐसे तो चलिए निशी रखते हैं इसको सिंपल एक प्लेट के अंदर ताकि हम खा सकें इसको और ये तियार है मेरा बॉइल एक सैंडविच आप बना के खा सकते हैं हेल्दी रह सकते हैं अपने बच्चों को स्कूल में दे सकते हैं नच भी यूज़ कर सकते हैं चाहे तो रैप बना के डिनर में खा सकते हैं कर दो दो प्रश बना के खा सकते हैं